दोस्तों, बात करें तो Android 15 मोबाइल फोन्स में कब आएगा यार? ये एक ऐसा सवाल है जो आजकल हर कोई पूछता है, क्योंकि Android 15 देखा जाए तो ऑलरेडी अपनी बीटा स्टेज में पहुँच चुका है और गूगल है ना अभी भी इसे बना रही है, लेकिन अभी भी पिक्सल फोन के अंदर ये आपको सितंबर अक्टूबर तक ही देखने को मिलेगा। लेकिन गूगल ने गूगल आईओ करी और उसकी खास बात हमेशा ही रहती थी कि हमेशा Android के बारे में बात करता था। इस बार कुछ उल्टा ही हुआ। इस बार गूगल ने बताऊँ Android के बारे में कम बात करी, लेकिन एआई के बारे में ज्यादा बात करी और ये पता चल गया कि गूगल अपने हर एक प्रोडक्ट के अंदर किसी न किसी टाइप की एआई तो लेकर आने वाला है। लेकिन भाई बात करें आपके Android की कहानी क्या है, जो उसके बारे में कुछ बातें पता चली तो बता दो। सबसे पहले तो Android पहले से ज्यादा सेफ होने वाला है, पहले से ज्यादा सिक्योर होने वाला है। यहाँ पर आपको प्राइवेट स्पेस देखने को मिलेगा, जिसके अंदर Android के अंदर जो भी आपका डेटा रहता है वो सिक्योरली तरीके से सेव रहेगा और आपकी जितनी भी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होती, चाहे एप्स हो गए, डेटा हो गए, वो सिक्योरली यहाँ पे सेव करी जाएगी ताकि आपकी प्राइवेसी और सिक्योरिटी को मेंटेन किया जा सके। ये कुछ कुछ आप इसे सैमसंग की नॉक्स सिक्योरिटी जैसा कर सकते हैं, लेकिन Android अगर अपना प्राइवेट सेफ यहाँ पर लेकर आ रहा है ताकि आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन प्रोटेक्ट की जा सके, वो एक काफी सही फीचर है। इसके साथ ही बात करें तो यहाँ पे आपको कैमरा के अंदर काफी सारे ऑप्शंस मिलेंगे और देखा जाए तो कैमरा के अंदर उन्होंने बैकएंड में काम किया ताकि यहाँ पे Android के अंदर कैमरा को और ज्यादा बेटर यहाँ पे किया जा सके, जिसके अंदर आपको नए कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको फ्लैश लाइट के ऑप्शंस होंगे और भी काफी सारी चीजें देखने को मिलेंगी। इसके साथ ही बैटरी लाइफ के इंप्रूवमेंट्स देखने को मिलेंगे और आपको एक लो पावर मोड यहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जहां पे अगर आपकी फोन की बैटरी काफी ज्यादा कम हो गई तो जैसे बैटरी सेवर होता है ना, इसी का एक एडवांस वर्जन क्रिएट किया है ताकि ज्यादातर जो Android फोन्स होंगे वो कम बैटरी पर भी लंबा यहाँ पे परफॉर्म कर सके। ऑब्वियसली यार फोन की बैटरी जब पांच या दस परसेंट हो गई तो हर कोई चाहता है कि जितनी देर लंबा चल सकता है फोन उतने लंबे समय तक जिंदा रहे। तो यही एक चीज यहाँ पे गूगल यहाँ पे करने आया अपने Android 15 के साथ। इसके साथ ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग का भी काफी अच्छा ऑप्शन है, जहां पे आपको पूरी स्क्रीन को एग्जैक्टली रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ सेपरेट पार्ट को रिकॉर्ड कर सकते हैं और कोई पर्टिकुलर ऐप के अंदर है ना तो सिर्फ उसी ऐप की स्क्रीन यहाँ पे रिकॉर्ड होगी। ऐसा नहीं हो कि आपकी होम स्क्रीन या बाकी सारी चीजें रिकॉर्ड हो गई, तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर भी इस ऑप्शन को यहाँ पे इंटीग्रेट किया जा रहा है। इसके साथ ही जो हैप्टिक फीडबैक होते हैं उसे भी काफी अच्छे तरीके से यहाँ पे इंटीग्रेट किया जाएगा, जहां पे एक ओवरऑल सेटिंग रहेगी जहां पे पूरे डिवाइस की हैप्टिक सेटिंग को इंटीग्रेट कर सकेंगे और इसके अंदर आपको इंडिविजुअल ऐप के अंदर जाने की यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ेगी। तो डेफिनेटली हैप्टिक्स ऐसी चीज है जो आपको महंगे फोन में तो काफी अच्छी देखने को मिलती है, बजट फोन में इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन अगर इसका यूनिवर्सल फीचर आ जाए तो जिन फोन में अच्छे हैप्टिक फीडबैक आते वहां पे आप इसका अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं। इसके साथ ही आर्काइव एप्स का एक काफी अच्छा फीचर है, जिसका मतलब ये कि फोन के अंदर जो एप्स आप उसे यूज नहीं करना चाहते, कम यूज करते, आप उन्हें आर्काइव यहाँ पे कर सकते हैं मैनुअली सिलेक्ट करके। बेसिकली ऐप का कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ डेटा यहाँ पे रहेगा और जैसे ही आप उसको टैप करेंगे वैसे की वैसे सारी चीजें चल जाएंगी। तो ये भी काफी इंटरेस्टिंग फीचर है और आपकी जो डिवाइस स्टोरेज है ना उसे भी यहाँ पे कुछ हद तक बचा सकता है ये। इसके साथ ही बात करें तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फीचर्स को भी इंटीग्रेट किया, जैसे थेफ्ट प्रोटेक्शन को देखें, यानी कि कोई इंसान अगर आपका फोन लेकर यहाँ पर भाग जाए गलती से तो यहाँ पे एआई कम से कम ये डिटेक्ट कर ले कि आपका फोन यहाँ पे चोरी हुआ या कुछ भी हुआ तो आपको सिक्योरिटी सिग्नल दे सकती है। यार ये काफी इंटरेस्टिंग चीज लगी मेरे को, क्योंकि आज के समय में मोबाइल फोन की जो चोरियां होती है थोड़ी बढ़ गई है अब इस टाइप के फीचर्स अगर आते हैं तो मोबाइल फोन की जो थेफ्ट होती है वो यहाँ पे रोकी जा सकती है। अब देखने वाली बात है एआई का यहाँ पे कैसे यूज होता है। इसके साथ ही यहाँ पे गूगल ने अपने जेमिनाई एआई को इंटीग्रेट किया था जेमिनाई नैनो के रूप में, जिसके अंदर सर्कल टू सर्च जैसा फीचर दिखा था, तो वो फीचर भी अब Android का यहाँ पे पार्ट रहेगा और उसका भी आप यहाँ पे यूज कर पाएंगे। इसके साथ ही बेटर ट्रांसलेशन को यूज कर पाएंगे। और गूगल का प्लान यहाँ पर है कि फ्यूचर में जो अपकमिंग डिवाइसेस आएंगे उनके अंदर Android 15 वाले जो पावर डिवाइसेस होंगे तो जेमिनाई नैनो होती है उसको इंटीग्रेट करके दे, जिसका मतलब है कि ऑन डिवाइस एआई को यूज किया जा सके। सिंपल सी बात है कि डिवाइस को ना अपना जो डेटा इन्फॉर्मेशन होती है बाहर भेजने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें होंगी। और कुछ फीचर्स के बारे में बात करें तो इमेज जनरेशन, इमेज एक्सपेंशन, पीछे का जो स्काई रिप्लेसमेंट, जो ब्लर होता है इफेक्ट फोटोग्राफी के अंदर, वो ऐसे काफी छोटी छोटी चीजें यहाँ पे इंटीग्रेट की जाएंगी। इवन वीडियो बूस्ट जैसी चीजों को भी इंटीग्रेट किया जा सकता है, जो कि काफी अच्छी चीज है। इसके साथ ही गूगल की प्रेजेंटेशन देखिए एक बात पता चलती है कि Android के अंदर जितनी भी चीजें होंगी वहां पे एआई को तो इंटीग्रेट करेंगे, लेकिन गूगल के अक्रॉस the board जितने भी प्रोडक्ट्स अगर आप यूज करते हो, चाहे जीमेल की बात कर ले, यूट्यूब की भी बात कर ले, या गूगल शीट्स, गूगल की किसी की भी, हर जगह जो एआई रहती है ना वो तो आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। इसी के साथ ही फोल्डेबल डिवाइसेस के लिए बेटर कंटिन्यूटी के ऑप्शंस होंगे, जहां पे अगर आप कोई फोल्डेबल डिवाइस यहाँ पे यूज करते हो तो आपको अच्छी कंटिन्यूटी वगैरह यहाँ पर देखने को मिलेगी। यानी कि अगर आप नॉर्मली ऐप को यूज कर रहे हो उसे फोल्ड करके यूज करोगे तो ट्रांजिशन यहाँ पे काफी अच्छा हो, तो वो एक चीज है इधर। इवन Android 15 की खास बात रहेगी कि यहाँ पे आपको एक वेबकैम मोड देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आप मोबाइल फोन के कैमरा को ऐसा वेबकैम यूज कर सकते हो, क्योंकि हमें पता है ज्यादातर लैपटॉप्स के अंदर वेबकैम इतने अच्छे नहीं होते। और अगर इस तरीके से अगर यहाँ पे इस चीज का यूज किया जाए तो काफी एक बेटर चीज हो सकती है यहाँ पे। और हाँ, जो सैटेलाइट कनेक्टिविटी का फीचर होता है जो हमने आज से पहले भी देखा था, तो उसे भी यहाँ पे गूगल इंटीग्रेट कर रही है। हालांकि इस टाइप के फीचर को इंप्लीमेंट करने के लिए फिजिकल हार्डवेयर का होना जरूरी है, जो आज के समय इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं हो रहा। तो देखने वाली बात है कि फ्यूचर के अंदर ये जो सैटेलाइट कनेक्टिविटी आपको कितने फोन्स में देखने को मिलती है। और इसी के साथ ही बात करें जो कोड नेम रखा गया इंटरनली Android 15 के लिए, वो वनीला आइसक्रीम ही रखा गया। और ओवरऑल आपको बता सकता हूँ तो फोन के अंदर बहुत सारी चीजें, जैसे कि बैटरी लाइफ को इंप्रूव किया जाएगा, ओवरऑल सीपीयू जीपीयू को अच्छे तरीके से यूटिलाइज किया जाएगा, गेम्स अच्छे तरीके से चलाए जा सके, कैमरास को इंप्रूव किया जाएगा। और गूगल अब ये कोशिश करेगी कि जहां जहां एआई को हो सकता है वहां डाले, क्योंकि बेसिकली बात है कि Android अपने काफी बड़े सैचुरेशन लेवल पे पहुंच गया है और उसको अब कुछ नया दिखाने के लिए कुछ नई चीजों की जरूरत पड़ेगी। और अभी जो हम चीजें देख रहे हैं वो माइनर अपग्रेड और माइनर रिफाइनमेंट्स ही होती है ओवरऑल। सबसे बड़ी चीज तो यहाँ पर अभी यही है कि एआई का ये लोग किस तरीके से यूज करते हैं। Android 15 के अंदर अगर एआई आएगी तो पुराने फोन में किस तरीके से चलेगी, क्योंकि इसके लिए आपको क्लाउड पे आपका जो प्राइवेट इन्फॉर्मेशन होती है वो यहाँ पे सेंड करनी पड़ सकती है। और जो फ्यूचर में जब डिवाइसेस आएंगे उनके अंदर जब Android 15 की एआई आएगी तो देखने वाली बात हो कि ऑन डिवाइस यानी कि डिवाइस के अंदर ही कितनी चीजें प्रोसेस की जाती है, क्योंकि आज के समय में ज्यादातर चीजें जो एआई की वो बाहर गूगल के सर्वर पे प्रोसेस की जाती है।
तो वो एक देखने वाली चीज रहेगी कि यहाँ पे गूगल इसको किस तरीके से यहाँ पे काम में लेती है। तो दोस्तों यार ये थी कुछ चीजें जो आपको यहाँ पे देखने को मिल सकती है Android 15 के साथ। थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा और Android कंपनीज के लिए भी Android अपडेट देना भी मुश्किल हो जाएगा और मेरे को लगता है कि काफी टाइम लगेगा सारे फीचर्स को अच्छे तरीके से डिजाइन वगैरह करने में और अपने फोन तक पहुंचाने में। और हाँ, आप ये बात नोटिस करके रख सकते हैं कि Android 15 के अंदर काफी सारे फीचर्स आएंगे, लेकिन कोई गारंटी नहीं कि सारे के सारे फीचर्स कंपनी फ्यूचर में अपडेट देके आपके फोन के अंदर डाल दे, क्योंकि कुछ ऐसी चीजें रहेंगी जो हार्डवेयर पे यहाँ पे डिपेंडेंट रहेंगी, तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों यार ये थी कहानी Android 15 की। देखते हैं आने वाले टाइम में Android के अंदर और क्या क्या नई चीजें आती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। Thank you देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.